हेलो एवरीवन, सो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं Infosys Specialist Programmer का इंटरव्यू एक्सपीरियंस ऑफ 2024। एंड ये इंटरव्यू एक्सपीरियंस केवल एक दो दिन पहले का ही इंटरव्यू एक्सपीरियंस है, अगस्त 2024 का, जो कि अभी इंटरव्यूज भेजे गए हैं इन्फोसिस का, ये उसका इंटरव्यू एक्सपीरियंस होने वाला है जो कि हमारे सब्सक्राइबर ने शेयर किया है और मैं आपके साथ सारी की सारी डिटेल्स शेयर करने वाला हूँ। अच्छा इंटरव्यू एक्सपीरियंस है, आपको मजा आएगा सुन के। देन आगे बढ़ते हैं। So first of all interview, I went to office on time. They checked my documents, interview mail and then gave me entry. So ऐसे यहाँ पर एंट्री भी थी, जैसा जैसा मुझे बताया गया मैंने सब कुछ सारी चीजें वो वैसी की वैसी लिख दी हैं जो सब्सक्राइबर ने मुझे बताया था मैसेज में। सो ऑफिस गए टाइम पे चेक किए डॉक्यूमेंट्स, इंटरव्यू मेल चेक किया और एंट्री दे दी। I waited outside for interview room for around 1 hour. They called me after 1 hour, they offered me water. ठीक है, तो लगभग इंटरव्यू रूम में वेट करना पड़ा फॉर अराउंड 1 आवर और 1 आवर के बाद यहाँ पर जो इंटरव्यू था वो यहाँ पर स्टार्ट हो गया। ठीक है, क्योंकि चेकिंग वगैरह में भी थोड़ा बहुत टाइम लग जाता है, तो एक घंटे बाद यहाँ पर जो इंटरव्यू था वो स्टार्ट हो गया। Total 2 people panel, they gave me pen, paper, 1 glass of water and ask if I need anything. ठीक है, so I was little nervous, say they asked me to take 2 minutes and relax. ठीक है, सो, uh, बेसिकली इसमें बेसिक चीज ये है कि जब वो अंदर घुसे तो टोटल 2 लोग थे, uh, इंटरव्यू रूम में, एंड, uh, एक पेन दिया था, पेपर दिया था, एक ग्लास ऑफ वाटर दिया था और आस्क दिया था कि मतलब कुछ और चाहिए, और 2 मिनट्स दिए यहाँ पर कि आप आराम से रिलैक्स हो जाओ, क्योंकि फेस टू फेस इंटरव्यू है, थोड़े बहुत नर्वसनेस आ जाती है। Then finally my interview started. Then आगे interview question, hello, he gave his introduction and told his experience in the company. So उनने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया कि इन्फोसिस में वो कितने ईयर से काम कर रहे हैं, अपने बारे में थोड़ा बहुत बताया, अपना इंट्रोडक्शन दिया। ठीक है, then he asked the question, can you introduce yourself. तो इंट्रोडक्शन तो कंपनीज में पूछा ही जाता है, आपको पता ही है, तो वही क्वेश्चन पूछा, कैन यू इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। उसके बाद next question, please tell your education background in detail. So education background के बारे में डिटेल में पूछा, कैसे क्या डिग्री करी है, कितने सीजीपीए बने हैं, फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा था आपका, एकेडमिक्स कैसा रहा, वो सब पूछा, मतलब अपने एजुकेशन बैकग्राउंड के बारे में अच्छे से डिटेल में बताओ। Then have you done any certification, ये क्वेश्चन पूछा, कोई आपने सर्टिफिकेशन किया है। तो कैंडिडेट ने एक्चुअली में वेब डेवलपमेंट का कोर्स कर रखा था, तो ये उसने बताया कि हाँ मैंने वेब डेवलपमेंट का सर्टिफिकेशन कर रखा है। Then he asked why you use, why you choose web development, why did not machine learning. तो ये क्वेश्चन इंटरव्यूअर ने पूछा कि जैसे अभी तो मशीन लर्निंग वगैरह चल रही है, एआई चल रही है, सो आपने वेब डेवलपमेंट क्यों चूज किया। सो ये आप ये कह सकते हो ऑन स्पॉट क्वेश्चन है ये, तो इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। सो मेक श्योर कि उस फील्ड के बारे में जो भी चीजें आपको पता है उसके बारे में आपको नॉलेज हो। Then are you comfortable in DSA, ये क्वेश्चन पूछा कि आप कितने कंफर्टेबल हो, तो कैंडिडेट ने बोला हाँ मुझे अच्छा एक्सपीरियंस है डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम्स में।
So then he gave one question. He gave me one DP question. It was similar to one LeetCode question but little modified. You are given an integer array nums. Two players are playing a game with an array player 1 and 2. Player 1 and player 2 take turns with player 1 starting first. Both players start the game with a score of 0. At each turn, the player takes one of the numbers from either end of the array or starting from the array, which reduces the size of array by 1. The player adds the chosen number to their score. The game ends when there are no more elements in the array. Return true if player 1 can win the game. If the score of both players are equal, then also return 1 is the still winner. ठीक है, सो नाउ देखो ये क्वेश्चन क्या है बेसिकली, इसमें एक आपको एक एरे दिया है। अब सपोज ये हमारे पास कुछ एरे है 2 4 9 3 एंड 1 6, ठीक है। अब ये कह रहा है कि दो प्लेयर्स गेम खेल रहे हैं, उसमें से एक प्लेयर या तो फर्स्ट नंबर पिक कर सकता है या लास्ट नंबर पिक कर सकता है, और उसके बाद सेकंड प्लेयर की टर्न होगी, ठीक है, सेकंड प्लेयर की टर्न होगी। पहला जो प्लेयर है या तो वो फर्स्ट नंबर पिक करेगा या लास्ट नंबर पिक करेगा, और वो जो भी नंबर पिक करेगा वो अपने स्कोर में जोड़ लेगा। जैसे ये है प्लेयर 1 का स्कोर और ये है प्लेयर 2 का स्कोर। तो अगर प्लेयर 1 ने सबसे पहले 6 पिक किया तो वो 6 को अपने स्कोर में जोड़ लेगा। जैसे ही उसने 6 को अपने स्कोर में जोड़ा फिर ये नंबर यहाँ से हट जाएगा और एरे हमारे पास केवल इतना बचेगा। अब जो प्लेयर 2 है वो या तो फर्स्ट नंबर पिक कर सकता है या लास्ट नंबर पिक कर सकता है। तो प्लेयर 2 ने चूज कर लिया 2, अब ये 2 भी हट जाएगा। अब प्लेयर 1 के पास कितना एरे बचा, 4 9 3 1। सो सपोज जो प्लेयर 1 है उसने चूज कर लिया 4, ठीक है, फिर उसके बाद ये 4 भी हट गया। फिर प्लेयर जो 2 है उसने चूज कर लिया 9, फिर उसके बाद ये 9 भी हट गया। अब प्लेयर 1 ने फिर से चूज कर लिया 3 और प्लेयर 2 ने चूज कर लिया 1। अब अगर आप इसको टोटल कैलकुलेट करोगे तो यहाँ पर प्लेयर 1 के जो पॉइंट्स हैं वो कितने हो रहे हैं, 13, एंड जो प्लेयर 2 है उसके टोटल पॉइंट्स कितने हो रहे हैं, 12, राइट। तो कौन सा प्लेयर जीता, प्लेयर 1। सो बस यही रिटर्न कराना है कि अगर फर्स्ट प्लेयर जीत सकता है या नहीं जीत सकता। तो ये क्वेश्चन था बेसिकली, ये लीट कोड का क्वेश्चन है और मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, ये आपको मैं शो करता हूँ। ये, ये क्वेश्चन है लीट कोड का, that is, uh, predict the winner, ठीक है। और उसने जैसा कैंडिडेट ने बताया थोड़ा बहुत ये क्वेश्चन मॉडिफाइड था। You are given an integer array nums, you are playing a game with the player player 1 2, यही वाला जो क्वेश्चन है ये मैंने बताया हुआ है। सो ये क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, डायनामिक प्रोग्रामिंग का क्वेश्चन है। और इस इंटरव्यू में इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो कैंडिडेट का एक्सपीरियंस रहा वो भी मैं आपको शेयर करता हूँ। So in starting I was little confused, he was polite, he gave hints in starting for the approach. After that I wrote pseudo code, then he asked me to write the full code. After that 1 minute discussion on time complexity analysis. So शुरू में तो कैंडिडेट थोड़ा सा कंफ्यूज था कि उसको नहीं समझ में आ रहा था कि ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा, बट इंटरव्यूअर ने यहाँ पे 2-3 हिंट्स दिए स्टार्टिंग में जिससे कैंडिडेट अप्रोच को समझ पाए। उसके बाद अप्रोच को कैच कर लिया उसने। उसके बाद सबसे पहले उसने सूडो कोड लिखा, सूडो कोड लिखा और फिर उसके बाद इंटरव्यूअर ने वेरीफाई किया सूडो कोड को और उसके बाद फुल कोड लिखा, ठीक है।
And according to the candidate उसने लास्ट में बिल्कुल राइट कोड इस प्रॉब्लम का लिख दिया था। टोटल उसको लगभग 30 मिनट्स लगे थे इस कोड को लिखने में, अप्रोच को सोचने में और इंटरव्यूअर के साथ डिस्कशन करने में, है ना। तो 30 मिनट्स लग गए थे जैसा उसने बताया। देन एक मिनट यहाँ पर डिस्कशन हुआ टाइम कॉम्प्लेक्सिटी एनालिसिस के ऊपर, ठीक है। तो मेजर जो इंटरव्यू था वो इसी के अराउंड था। Then after DSA he asked me few question related to my project, why MERN stack, what is React, library versus framework, difficulties in project, then what is friend class, friend function, explain late binding. तो ये कुछ क्वेश्चन पूछे, मर्न स्टैक के ऊपर क्वेश्चन, रिएक्ट वगैरह के ऊपर, प्रोजेक्ट्स के ऊपर ये रिलेटेड कुछ क्वेश्चन, और ये दो तीन क्वेश्चन जो थे वो ऊप्स से पूछे यहाँ पर, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस पूछे। उसके बाद ending, in the end he asked if if I have any question, then thanks for interview, we will update you within two weeks about the result. तो ये इंटरव्यूअर ने बोला। ये जो इंटरव्यू था ये टोटल अराउंड 50 मिनट्स का चला था जैसा कैंडिडेट ने बताया। इसमें 30 टू 35 मिनट्स लग गए थे डीएसए का क्वेश्चन सॉल्व करने में, बाकी जो 10-15 मिनट्स थे उसमें ऊप्स के बारे में, प्रोजेक्ट्स के बारे में थोड़ा बहुत बिहेवियर क्वेश्चन वगैरह पूछे। तो this was the actual experience. I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you so much for watching.